आप सोचते होंगे कि आखिर नई स्रिस्टी क्या है? स्रिस्टी करता ने मिट्टी के बनाए शरीर रूपी पुतले में अपनी आत्मा को जीवन की श्वास भूख कर एक मानव आत्मा की रचना की और मनुष्य एक जीवित आत्मिक प्राणी बना इस प्रकार मनुष्य एक आत्मा है उसके पास प्राणन है और वह एक शरीर में रह किसी पहले आदम में सारी मानोता की रजनों संयोग या दुर्भाग वश पाप ने आदम की आत्मों में प्रवेश बाता है उसे मृत्यू और शेतान के वश्पे करते हैं पाप में पड़े आदम जाती को पाप, श्राप, मृत्यू और शेतान के चुंगल से मुक्ति दिलाने के लिए स्रिस्ठी करता स्वेम, दूसरा या अंतिन आदम के लिए मनुष्य का देधारण है इश्पे के नाम में मनुष्यू इस प्रवानों की आत्मा को पाप के बंधन इस चुडाने और उसे नया बनाने के लिए इश्पे क्रूस पर अपना लखु पाए इश्पे मरे होने से नित्यू के बंधन को तोड़कर जीव कर और हर विश्वास करने वालों को नया जुवन दे सके आज जो मनुष्य इस क्रूस की घट्मा पर विश्वास करने है वह स्रस्टी गर्णा की आत्मा से एक नया जनुम पाए इस नय जनुम पाए मनुष्य की आत्मा एक नई स्रस्टी बचाते है नई स्रस्टी चैनल का ये कार्ण सभी जाती और जर्म से उपर इश्व मसी में नई स्रस्टी बनने के दरिखे और नई स्रस्टी बने लोगों के ल अपने सभी दर्शकों का हम हिर्दे से स्वागत करते है और आजकल की इस स्वरीज में हम लोग परमेश्वर के द्वारा ठराई हुई उस वेवस्था को जो विश्वास के अनुसार मंडलियों में काम करती है अपनी आवशकताओं के बारे में अध्यान कर रहे हैं कि जैसा प्रभी इश्व मसी ने कहा कि पहले मेरे राज और धार्मिक्ता की खोज करो तो सब कुछ जो कुछ तुम्हें आवशक है वो तुम्हारे अकाउंट में दिया जाएगा तो इश्व मसी का वचन तो इश्व मसी के तरह स्वर्ग में स्टेबलिश है वो टल नहीं सकता लेकिन आज की अवशकता है कि हमें परमिश्वर के वचन को अपने आत्मा में अपने हिर्दे में अधिकाई से बसाना है जिससे कि वो इस प्रिथवी पर स्टेबलिश हो सके और इसी करम में पिछले भागों में हम लोग ने देखा कि परमिश्वर की इच्छा हमारे जीवन में अपनी आशिशों को देने से है क्योंकि इच्छु मसी इसलिए आया कि वो हमें जीवन दे और बहुतायत का जीवन दे हमारे जीवन के सारे छेत्रों में परमिश्वर अपने पुत्री इच्छु मसी के द्वारा आशिश देना चाहता है और इन आशिशों की शुरुवात हमारी आत्मा से होती है फिर हमारी मानसिक्ता के द्वारा हमारे प्राण या हमारे सोल को प्रभवित करती है और फिर इसके बाद वो हमारी सारी अवशक्ताओं को भी पूरा करना चाहता है और चाहता है कि हम शरीर में भले और जंगे रहें पिछले भाग में हम लोग ने परमिश्वर के वचन के द्वारा बहुत सी बातों को सीखा है जाना है और यदि परमिश्वर का आत्मा आपके जीवन को काहिल कर रहा है आप पूरी तरीके से कन्विंस हैं कि आज के समय में मंडली में विश्वासियों को अपने दस्वा आंश को देना चाहिए तो जरूर हमें अपने दस्वा आंश को जो रुपिया पैसा धन दौलत नहीं है लेकिन हमारे विश्वास का एक प्रगटी करण है इससे हमें प्रभू यश्व मसी को देना चाहिए क्योंकि जब हम विश्वास की बात करते हैं तो जो विश्वास का मैनिफेस्टेशन या उसका प्रगटी करण है वो हमारी आत्मा से हमारे जबान तक जुड़ा हुआ है इशु मसी ने भी कहा कि और विश्वास का संबंद मनुश्य के दिमाग से नहीं है विश्वास का संबंद मनुश्य की आत्मा से है और जब उसकी आत्मा में विश्वास होता है तो वही उसकी जबान से भी निकलता है तो आज के इस भाग में हम लोग ये देखेंगे कि जब हम अपनी कमाई के दस्वा हिस्से को अपनी मंडली में लेकर जाते हैं तो उस दस्वा अंश को हम किस नियम के अनुसार प्रभु येश्यो मसी को समर्पित करें क्योंकि प्रभु येश्यो मसी ही मंडली का सर है और वो ही स्वर्ग में हमारे लिए महाया जग बना है इब्रानियों की पत्री में भी बहुत सफाई से लिखा हुआ है कि हम परमिश्वर को कैसे प्रसंद कर सकते हैं हम अपने भले कामों से अपने दस्वांश से अपने भेंटों को दे करके हम चाहें कि हम परमिश्वर को प्रसंद कर लें तो ये असंभव है परमिश्वर के पास आने के लिए हमें विश्वास करना होता है और हम किवल अपने विश्वास के ही द्वारा परमिश्वर को प्लीस कर सकते हैं उसे प्रसंद कर सकते हैं इसलिए बार बार हम लोग ने इस बात की चर्चा की है कि हम जब अपने कमाई का दस्वा अंश प्रभू के पास लेके आते हैं तो हमें इसे विश्वास के अमसार देना है और इसके लिए हम लोग वेवस्था वेवरंड के 26 अध्याय के चंद कुछ पदों को जा करके देखेंगे जहां इस प्रकार दूसरे पद में लिखा हुआ है तब जो देश तेरा परमेश और यहवा तुझे देता है उसकी भूमी की भाती भाती की जो पहली उपज तु अपने घर लाएगा उस में से कुछ टोकरी में लेकर उस इस्थान पर जाना जिसे तेरा परमेश और यहवा अपने नाम का निवास करने को चुन ले इस दूसरे पद में परमेश और का वचन कहता है कि दस्वाँ अंश ना केवल हमारी कमाई का दस्वाँ हिस्सा है परन्तु ये हर एक कमाई का पहला भाग है और यहाँ पर मुसा नभी इस बात को बता रहे हैं कि हम किस प्रकार से अपने दस्वाँ अंश को परमेश और के भवन में लेके जाएं और इसी 26 अध्याय के चौते और पांचमे पत को भी हम पढ़के देखेंगे जहां इस प्रकार लिखा हुआ है तब याजक तेरे हाथ से वे टोकरी लेकर तेरे परमिश और यहवा की बेदी के सामने रग दे तब तु अपने परमिश और यहवा से इस प्रकार कहना मेरा मूल पुरुश एक अरामी मनुश था जो मरने पर था और वे अपने छोटे से परिवार समेथ मिश्र को गया और वहाँ परदेशी होकर रहा और वहाँ उस से एक बड़ी और सामर्थी और बहुत मनुश्यों से भरी हुई जाती उत्पन हुई इस चौते पद में मुसा नबी यहुदियों को या इसराइलियों को एक इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि जब तु अपने दस्वांश को टोकरी में ले करके परमिश्वर के भवन में याजकों के पास जाना तो उन्हें अपनी वस्तों को यूही मत दे देना लेकिन देने के साथ तुम्हें कुछ कहना होगा कन्फेस करना होगा अंगिकार करना होगा और जब हम अंगिकार की बात करते हैं, कन्फेशन की बात करते हैं, तो एक मानसिक्ता जो हमारे जीवन में चली आई है, कि कन्फेशन हमेशा पाप का ही होता है, लेकिन चार प्रकार के कन्फेशन होते हैं, जिनकी चर्चा हम लोग ने नियम में फिर कभी करेंगे, और उन्ही में से एक अंगिकार है, जिसे Confession of Faith कहते है, हमारे विश्वास का अंगिकार, और यहां पर मुसा नबी इसराइलियों को इसी Faith Confession या विश्वास के अंगिकार के बारे में बता रहे हैं, और यह कहा रहे हैं कि जब तुम अपनी टोकरियों को लेकर अपने दस्वा अंश को लेकर के पहली उपज को लेकर आना तो परमिश्वर यहवा के सामने इस प्रकार से कहना उससे बताना कि तुम्हें किस प्रकार से परमिश्वर ने अंधिकार के वश से छुडा कर अपने प्रिय पुत्र ईश्यो मसी के राज में प्रवेश करा दिया है इसे में अगर हम लोग आठवे पत से ग्यारा पत तक पढ़ेंगे वहां भी लिखा हुआ है और यहवा ने बलवन्थ हांत और बढ़ाई हुई भुजा से अती भ्यानक चिन और चमतकार दिखला कर हमको मिश्र से निकाल लाया और हमें इस इस्थान पर पहुँचा कर यह देश जिसमें दूद और मधू की धाराएं बहती है हमें दे दिया अब हे यहवा देख जो भूमे तू ने मुझे दी है उसकी पहली उपज मैं तेरे पास लाया हूँ तब तू उसे अपने परमिश और यहवा के सामने रखना और यहवा को दंडवत करना और जितने अच्छे प्रदात तेरा परमिश और यहवा तुझे और तेरे घराने को दे उनके कारण तू लेवियों और अपने मद में रहने वाले परदेशियों सहित अनंद करना इस हिस्से में मुसा नभी ने इसराइलियों को ये नियम दिया कि किस प्रकार से हमें अपनी पहली उपजिया अपने दस्वा अंश को परमिश्वर यहवा के भवन में देना है और ये देना विश्वास के साथ देना था और इस विश्वास के अंगिकार के बारे में पॉलस भी दूसरे कुरूंतियों उसके चौते अध्याई के तेरा पद में कहते हैं क्यूंकि हमने वही विश्वास का आत्मा पाया है इसलिए मैं बोला तो विश्वास करने का मतलब य होता है कि हम विश्वास के अंगिकार को करते हैं परमिश्वर के वचन को जो हमारी आत्मा में है उसे विश्वास के द्वारा अपनी जबान से रिलीज करते हैं और यही मुसा नभी भी इसराइलियों को बता रहे हैं कि जब तुम अपने दस्वा अंच को पहली उपज को ले जो दूद और नदियों का देश है और इन तमाम वस्तों को जब परमिश्वर के पास लेके आना तो इसके द्वारा तुम परमिश्वर का दंडवत करना उसे वर्शिप करना उसका धन्यवाद चढ़ाना और फिर इसके आगे ग्यारा पत में लिखा है कि सबके साथ मिल करके आनंद करना तो दसवां अंश या टायथ जब हम परमिश्वर के भवन में लेके जाते हैं तो इसे हम दुख और कस्ट के साथ नहीं दें लेकिन हम आनंद के साथ दें क्यूंकि हमारे आनंद में हमारा विश्वास जूड़ा है और फिर धन्यवाद के साथ हम परमिश्व और पिता को परभी येश्य वमसी जो हमारा महायाज़क है उसके समुख हम वर्षिप करें उसका धन्यवाद करें उसकी आशिशों के लिए कि उसने हमें अपना अनंद जीवन दिया है परमेश्वर ने अपना पुत्र दे दिया है तो हमारी और बाकी जरुवतों को क्यों ना पूरा करेगा तो जो एटिट्यूट है टाइट को देने का या किसी भी आफरिंग को देने का वो कुढ़न के साथ नहीं है लेकिन हर्श के साथ है आनन्द के साथ है क्योंकि इसमें हम परमेश्वर का धनिवाद करते हैं और उसकी अरादना करते हैं उसे दंडवत करते हैं क्योंकि दसवा अंश पवित्र है ये परमेश्वर का है और इसे हम लोग परमेश्वर के समुख अपने विश्वास के अंगिकार के साथ प्रभू के समुक दंडवत करते हैं तो आज के इस भाग में हम लोग ने देखा कि दस्वा अंश परमिश्वर के समुक लाना एक आनंद की बात है क्योंकि इसके द्वारा हम परमिश्वर का धनवात करते और उसकी हम अरादना करते हैं और जब हम मनली में दस्वांश की बात करते हैं तो ये उन विश्वासियों के लिए जिन्हों ने अभी तक अपने दस्वांश को दिया नहीं है उनके लिए बहुत कठिन है कि अपनी सारी कमाई से वो अपने दस्वांश को दे पाएं क्योंकि जो भी इंकम आ रही है जो भी कमा रहें उसका हम पहले से बजटिंग कर लेते हैं हमें मालूम है कि कितना हमें इंकम टेक्स देना है, कितने बच्चों की flood देनी है, किस प्रकार से अपने मेहने के खर्चों को करना है बच्चों के future को देखना है उनकी शादी बीया का अंतिजाम करना है गर बनाना है इन सारे कामों को पूरा करने की जिम्मेदारी परमिशवन ने हम लोगों को दी है और इसलिए जब भी हमारे पास कमाई आती है तो हमारी कमाई का हिस्सा इनी आवशकताओं के अनुसार बढ़ जाता है और इसलिए दस्वाँ अंश को शुरू करने का जो सबसे बढ़िया मौका है वो तब है जब आप अपने फनेशल क्राइसिस के टाइम में होके गुजरें सब के जीवन में आंधी और तुफान आते हैं इस जहाँ के जीवन में भी जब आकाल पड़ा तब उसने अपना सारा बीच बो दिया और परमिश्वन ने उसके बीच को सो गुना बढ़ाया तो यदि आज आज आप अपने जीवन में आर्थिक रूप से कस्ट में होके चल रहे हैं तो इस क्राइसिस को आप एक अपॉर्चनिटी लेके चलें और उस घटी से जब आप अपने दस्वन अंश को परमिश्वर के पास लेके आएंगे तब आप परमिश्वर के कामों को अपने फाइनस पे भी देखेंगे और जब आपके पास बहुताहित की आशिश होगी उस समय आपको अपना दस्वन अंश निकालना कठी नहीं होगा लेकिन तब आप उसे आनंद के साथ विश्वासयोगता के साथ धन्यवाद और स्तूती के साथ परमिश्वर के पास लेकर आ सकते है तो जीवन में जब फानिशल क्राइसिस होती है तो वो बहतर टाइम होता है कि हमें अपने दस्वन अंश को देना शुरू कर देना चाहिए और इसकी शिक्षा भी हमें अपने घर से शुरू करनी चाहिए अपने बच्चों से क्योंकि बच्चे जो अपना पॉकेट मनी पाते हैं उससे जब वो अपने दस्वन अंश या टाइट को निकालते हैं तो इसके बाद जब वो अपने चीवन को शुरू करते हैं, कमाई को शुरू करते हैं, तब उन्हें अपने दस्वा अंश को देने में कोई भी कस्ट नहीं होगा, दस्वा अंश पवित्र है, ये परमिश्वर का है, और इसे हमें आनंद के साथ, हर्श के साथ, परमिश्वर क कि उस मंडली में देना चाहिए जिस मंडली के हम हिस्से हैं इस भाग में हम लोग ने दस्वा अंश के बारे में जाना है दस्वा भाग जो है वो कमाई का दस्वा हिस्सा है नब्वे प्रतिशत आपका है जिस नब्वे प्रतिशत को जो आपकी कमाई का है वो आप अपनी आपका सीट या आपका भेट कहलाता है या उसे हम आफरिंग कहते हैं जिसकी चर्चा हम लोग अगले भाग में करेंगे कि दस्वा हिस्सा तो कमाई का दस्वा भाग है लेकिन जब आप उस नबे प्रतिशत में से कुछ भी निकाल करके परमिश्वर के राज में देते हैं तो वो आपका सीड बन जाता है बीज बन जाता है जिसे हम भेट या ओफरिंग कहते हैं आईए हम लोग प्रातना करें हमारे जिवित और द्यालू पिता परमिश्वर हम धनेवाद करते हैं आपकी बड़ी दिया और आपके अनुगर के लिए प्रभू येश्यो मसी के नाम से अपने दर्शकों के लिए हम प्रातना करते हैं जो आज किसी भी प्रकार से अपने शरीरों में दुखी परेशान बेमार रोगी है अपने मन की उलजनों में परेशान है और अपनी आत्माओं में पाप की दशा में है प्रभू येश्यो मसी के नाम के द्वारा उस पवित्रात्मा के अभी शेक को हम रिलीस करते हैं और ये बिंती प्रात्ना करते हैं कि प्रभु येश्यु मसी पर विश्वास करने के द्वारा ये अनंत जीवन को पाएं और इनके सारी अविशक्ताएं हमारे पिता परमेश्वर प्रभु येश्यु मसी के द्वारा पूरी हो सकें इस प्रात्ना को आपके पुत्र अपने उधार करता इश्यू मसी के नाम से मांगते आमिन प्रभू आपको बहुतायत की आशिशें और अपनी स्वर्गे विज्डम से परिपून करें